तो आज की ये वीडियो में तमाम इंग्लिश ओनर्स के विध्यार्थियों के लिए हैं जो इस वर्स एक्जाम देने वादे हैं या फिर जिनका एक्जाम आगे करें आज की ये क्लास खास करके जो भी सेकंड पार्ट के आपके सेकंड इयर के स्टुडेंट हैं खिक है जो इंग्लिश ओनर्स की तयारी करते हैं जो इंका एक्जाम होने वाला पहार भी द्यारे जो अनवाओ करेंगी है त्पियम् राम बेदकर इमिश्थिटी या जो पिहार की स्टुडेंट हो या फिर हिंदोस्तन के किसी ही विश्व बिद्धार है कि यदि इनके syllabus में प्यारे उसाथ हो यदि ये नाम का अगर चैक्टर है प्लेजर्स अगर है ये एक essay है ये आपको पहना है तो पिल्कुल आपके सब्सक्राइब वीडियो का आदर है इस एडियो में अनुब जहां कि प्लेजर को कम्प्रीट करें ये एक essay है ये देर मां करती है तो प्लेजर की बाते हैं ये अपना essay है जिसको लिखा है प्लेजर्स बाई अल्डोस हकसले ने लिखा है आराम से इस समस्ते हैं कुलिक essay की सम्रीट की क्या प्यारे बच्चो याम जी प्लेजर्स इस एन essay written by अल्डोस हकसले हकसले is one of the famous essayists of today's time who was born in 1894 and died in 1863 ये एक modern essayist है जिन्होंने essay लिखा है कौन सा essay लिखा है लेजर्स प्लेजर्स इविंग ऐसे हैं जी स्कोई लोने लिखा है जिनका बॉर्ण हुआता है 1894 में और डैथ मुझाते हैं सब्सक्राइब है हचले स्ब्सक्राइब वाज अल्डोस लिवनार्ड भाक्सले पूरा नाम होगा है ये है कि आपके साथ है अब ऐसे की बात करते हैं कि जैसे उन्होंने कौन-कौन सी बात करें और ये बड़ा आसान ऐसे हैं इस एसे में आज की मॉडरल गात और नसितर लाइफ के पीछ में difference को बताने कर पूसस किया गया है कि पहले तो कैसे खुदको एंटरिब किया कर दे ठीड है और आज के समय में नो की जीज़े हैं इसी में बात होगे ज़रा जुरू करते हो अराम से पढ़ेंगे में कि अचन है लाज में हुआखेशगा लाज़ समय को अचलाराबी एक करूंज में अबचाराइखेशगा अझाली के टी हमें अचलाइगा नहीं कि अचलाइगा है कि विद्ध सेंट कि अचलाइगा इस नहीं है। समझ में आ रहा होगा इन्होंने असपस्ट सब्दों में कहा है ऐसे भी कि पहले के जमाने में यानि के अंसेस्टोर्स और आज के युवा नहीं जो भी हो है इकसाम है उनके बीच में अंतर बताया है कहते हैं कि अर्लियर पहले जो हुमन का लाइफ होता था कहते हैं कि अर्फ ने जो हैं यही अंतर आपको भी शमझ में आ रहा होगा कि आज क्या है त्यार साथ हो आज इन्सान जो है पुपट्स कटकुतली बना हुआ है आज सब कुछ अभी उज करते हैं लेकर रहा है कम्प्लिटली अभी डिपेंट हो चुके हैं अर इसके कारण वी आर नाट बबल तो यूज यूज नहीं कर पा रहा है अपने नॉलेज को और अपना काम भी नहीं कर पा रहा है बसे लेज से आज कर लोग अधने इसके यूज नहीं करता है उसके तेज तरा आप्ध आनंद देने वाली चीजें बुद्धी का यूज नहीं आज नोग किन का यूज करना है रेडि मेड सीजू का यूज करना है अपने नहीं जिवें तुडेइज चेंजिंग ताइम्स आज बदलते समय थे चेंज पीपल्स ठीकिंग लोगों के विचार को भी आज समय देख्या क्या आज अज बदल देख्या है। The writer believes that, writer ये मानते हैं, in today's time, different types of mints are used for entertainment. आज लेका की मानते हैं कि आज के समय में लोग अलग अलग प्रकार के mints सरीकों का, साधनों का यूज करते हैं entertainment के लिए, like cinema, sports, boxing, dramas, cricket, a big used in every field for entertainment of the people. इली सभी का तो यूज केया जारा हरे field में entertainment के लिए, but all these are ready made in today's time. लेकिन प्यारे साथ के ये सब कुछ क्या है, ready made है आज के time. This type of entertainment is very dangerous for our similar traditions too. ये समस्क प्रकार के जो entertainment है, वो हमारे civilisation का प्रकार है. Because in this type of entertainment, except for a few people, कुछ लोगों को छोड़ करके, everyone feels like some people just become spectators. सब लोग मुदर सक बने हैं, सब लोग देख रहे हैं. कुछ लोग खेलते हैं, ज्यादा लोग देखते हैं. ज्यादा लोग देखते हैं. ज्यादा लोग देखते हैं. ज्यादा लोग देखते हैं. The writer further tells that, in ancient times, our ancestors used to entertain themselves. आज के क्या सबना हैं, प्यादे दोस्तों, कि आज ज्यादा लोग देख करके enjoy करते हैं. Like, अभी IPN का सीजन चलता है, खेलने मालेकव करना हैं. ये happiness का सूप्स करते हैं. अज़र एक बात आप जानते हैं, ज्यादे दोस्तों, कि वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा इस्टेवियों चाइना में. Economy सबसे बेस्ट USA की, Canada की है. आप जानते होंगे, अच्छे से जानते होंगे, साओदी अरभिया के बारे में जानते होंगे. कि क्या आपको पता है कुछा दुनिया में सबसे ज़्यादा इस्टेवियों मारे इस में एक ट्रीकोणटीए के ऐ चयज़ा में, इस दाथे से, इंड्या में, इंगलैंदे, और्स्टेलिया में, पाकिस्तान में, बांगलादेस में, cricket को помोड किया जाता है, वैसे अमेरिका जैंक दैंक कामे嗎 जैंक कामेन जैंक कामे जैना जैना जैंक पूछल में एकन ब्हुताल अजय हमां जैंक विर समय हुएुए हैं सब्सक्राइब दिर भीवजर पीम्हिए ह와 थे जैंक talks वीवजर्गें Attर्व man रेग्स कॉदक गैसों गामस्ताथ औिक जिए वाग अवर्टा कई यूर्टाए Tapi प्यागे दीज्ड यूर्ड़ हिस प्ति हवावें से बिएलफ तिव बð­ लोकी औ 스ट दावस भायँ पन्यूर्व्ट पो भीर्टाइ।हर्टेश लो mechanical को निझे सbeing really student after this interesting fact. I would like to read further something. Okay? So here, further, the writer explains that in 16th century, the writer already explained that in the it was very difficult to understand Shakespeare's language. It was very difficult to understand Shakespeare's language. But today, all this has changed. Everyone is now a customer or expected. We have one question. Today, what is the question? What is the question? If someone asks a question, a page in English, then the text cannot be given. If someone asks a question, they are given a question or something, it is given a question. If someone asks an answer, they are given an answer to them. लेकिन पहले क्या दा, पहले लोग मुटी मुटी पूटे टिसना रही रखते को श्यों समस्के दे चीजिए को, पहले इना सूर्शे से नहीं आख टिकिन ये कहान रहा हूँ further the writer explains that the way a useful item is being made in a factory, in the same way today's entertainment, joy pleasure is being large and sweet जिस प्रकार आज कोई चीज जो है, आइटम जो है, फैक्टरी में बन रहा है, उसी प्रकार आज का इंटर्टेंटमेंट हो, चुआ हो, प्रेजर हो, इसको भी बहुत बड़े अस्तरपें बनाया जाए। which is not good for us situation. जो हमारे मैंखरे सिविलाइसन के है युभ आज कोई इसको इन कि प्रेजुन नेय। The writer also tells that in today's time people do not even try to understand the huge people, even in this. What is easily understood is enough because now we get everything we are made by machines. हैं सन्दूर है नोग कहां पढ़ते हैं इस पिर्फेड़? पिर्फेड़ दो नोग रहा है इस प्राइ आटीज पर्फेड़? डेले बूस्ट वन कहां प्रच काहिएएएग निवीड़? बर्यारी की विवीड़ देर देवीड़? what, newspapers, magazines okay but most of the people do not read it हम लोग क्या करते हैं सब कुछ हमें क्या चीह हो in the last, the writer says that he's not against this kind of pleasure अंत में लेकर करते हैं इस परकार के pleasure से वो बिलकुल भी विया against नहीं है but we should not leave intelligent pleasure behind this machine लेकिन कहते हैं कि इस machine वर्ट की थे हमारा intelligent pleasure है धी वाला ख्यान वाला pleasure इसमने की चुट है we should use our knowledge in any work because if we continue to depend on the machine like this then the trick is not far when all these machines will be finished ऐसे ही machine का यूच करेंगे तो वो देन दूर नहीं कि साना को सिंस्वा इसके बनाने वाले जितने भी है we'll go on, सब चले जाएगे and then we will continue to worry अब लगदार चिंदा करेंगे है को सिंस्वा तो प्यारे साथ ही हूँ यह था pleasure जिसका conclusion आप समझेए कि ancestors को कैसे रखेंगे और आज को कैसे रखेंगे अब बढ़े अच्छी रखेंगे उमीद करता हूँ कि वीडियो आपको बहुत अच्छी रखेंगे और हर बाद में अच्छा लेके share करता हूँ आपके share, आपके सिंस्वा सिंस्वा कॉमेंट से यहां पर motivation निता है inspiration निता है और और ज़्यादा काम करता हूँ करता हूँ उमीद है आप ऐसा चलो करता हूँ करता हूँ